स्वागत है आपका Vigyan vriksh पर, जो बीएससी के स्टूडेंट्स और एस्पायरिंग स्कॉलर्स के लिए ज्ञान और सफलता का एक अनोखा साथी है।
हेलो एवरीवन, Vigyan vriksh में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। हम लोग ने ऑर्गेनोमेटेलिक के बहुत सारे कॉन्सेप्ट कंप्लीट कर लिए, जिसमें metal alkene, metal alkyne complete किया था, उनकी बॉन्डिंग, प्रिपरेशन वगैरह देखा था। अब हम लोग इस समय Metal Carbonyl पढ़ रहे थे, उसका इंट्रोडक्टरी पार्ट देख लिया था, उनका प्रिपरेशन देखा था। चार मेथड था जिसमें डिस्प्लेसमेंट सबसे इंपॉर्टेंट था। मैं हर वीडियो में रिपीट कर देता हूँ क्योंकि ये Metal Carbonyl पढ़ रहे हैं, उसमें जो चीज़ इंपॉर्टेंट वो आप रिवाइज करिए, दो बार पढ़िए, तीन बार पढ़िए। उसके अलावा जो टॉपिक है अगर आप कम भी कर पढ़ेंगे और जो मैंने समझाया वो कॉन्सेप्ट खाली समझ लीजिए, आपको सब याद रहेगा, याद रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो Metal Carbonyl की प्रिपरेशन में डायरेक्ट मेथड वाला जो हमने पढ़ा था वो सबसे इंपॉर्टेंट था। फिर उसके बाद उसकी प्रॉपर्टीज में सबसे इंपॉर्टेंट बहुत सारी प्रॉपर्टीज थी, एक सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी थी जिसमें कि डिस्प्लेसमेंट वाली पढ़ी थी, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद तीसरा लेक्चर हमने इंपॉर्टेंट देखा था कैसे हमारा बॉन्डिंग होती है मेटल कार्बोनिल्स में। और फिर चौथा लेक्चर Metal Carbonyl का था कि इसका एविडेंस बताइए कि हाँ जो आप बोल रहे हैं सर वो सही है, मतलब स्ट्रक्चर और बॉन्डिंग ने ये बता दिया कि कैसे हमारा सिग्मा बॉन्ड बनता है, देन फर्दर पाई बॉन्ड बनता है और एंड सो ऑन, सारी चीजें देखा, कैसा बैक बॉय बॉन्ड बना, सारी चीजें। लेकिन उसका एक्सपेरिमेंटल डेटा कि आप बोल तो रहे हैं सर ये तो थ्योरेटिकल है, मैंने आपकी बात मान तो ली, लेकिन आप ये बताइए सर कि इसका एक्सपेरिमेंटल प्रूफ क्या है। तो उसका एविडेंस दिया गया था बॉन्ड लेंथ से और बॉन्ड स्ट्रेंथ के फैक्टर से, और वहां पे आईआर डेटा से यूज किया था। अब उसी के ही एक्सपेंडेड वर्जन में है और क्लियरली कॉन्सेप्ट क्लियर होगा कैसे बैक डोनेशन होती, कैसे पाई बॉन्ड मेटल और कार्बन के बीच में स्ट्रांग होता है और कार्बन और ऑक्सीजन में उतना ही वीक होता है। जैसे मेटल कार्बन बॉन्ड बढ़ने लगता है बॉन्ड स्ट्रेंथ, वैसे ही कार्बन ऑक्सीजन की डिक्रीज होगी, और जैसे ही Metal Carbonyl की जितनी डिक्रीज होगी उतना ही कार्बन ऑक्सीजन का इंक्रीज होगा। सिंपल सा फंडा था। बॉन्ड स्ट्रेंथ और बॉन्ड लेंथ में रिलेशन में बताया था कि जो है इनवर्स रिलेशन होता है। बॉन्ड स्ट्रेंथ का एग्जाम्पल भी दिया था, एक हाथ से खींचोगे किसी चीज को कम खींच पाओगे, दो हाथ से खींचोगे ज्यादा खींचोगे, और तीन हाथ से, आपके दो ही हाथ हैं बट दो हाथ आपके और कोई एक और मिलके खींचे, तीन हाथ किसी चीज को मिलके एक साथ खींचोगे तो होता क्या है, आपके और वो जो ऑब्जेक्ट है जिसको आप खींच रहे हैं उसके बीच में जो डिस्टेंस है वो कम होती जाएगी, जो लेंथ है वो कम होगी, और जैसे जैसे आप पावर बढ़ा रहे हैं तो लेंथ कम हो रही है। That means bond strength is inversely proportional to bond length. ये थ्योरेटिकल क्वेश्चन था, इसका एक्सपेरिमेंटल प्रूफ मैंने बॉन्ड लेंथ का डेटा का दिया था, जहां पे कार्बोनिल के जब सीओ बॉन्ड लेंथ होती है, डबल बॉन्ड होता है, जब मेटल डोनेट कर देता है तो उसका एक पाई बॉन्ड टूट जाता है, तो उस समय कितनी होती है 1.150, मतलब 1.150 था। और जब वो ट्रिपल बॉन्ड उसका मेंटेन था तब क्या था, उससे छोटी थी क्योंकि बॉन्ड स्ट्रेंथ ज्यादा थी, वो थी 1.125। क्या थी, जब यहां पे ट्रिपल बॉन्ड था तब इसकी बॉन्ड लेंथ थी 1.15, सॉरी जब टू बॉन्ड था यहां पे थ्री में तो ये था आर्मस्ट्रॉन्ग छोटी सी, और जैसे ही इसके बॉन्ड ऑर्डर टू हुआ था तो इसमें क्या देखने को मिला था, ये वन पॉइंट One point one five zero angstrom, ये बढ़ गई। जैसे ही हमने देखा यहाँ पे, तो यहाँ पे कितना चेंज आ गया था, 0.25 का चेंज आ गया, जिसकी वजह से हमारी बॉन्ड लेंथ बढ़ गई, क्योंकि बॉन्ड स्ट्रेंथ कम हो रही थी। ये प्रूफ करता है बॉन्ड स्ट्रेंथ और बॉन्ड लेंथ एक दूसरे की इनवर्स रिलेशन है। आज के टॉपिक में हम शुरू करने जा रहे हैं vibrational spectra of metal carbonyl, जो कि पीछे देख चुके हैं उसी के बिहाफ पे है। अब आपको सबसे पहले बता देते हैं infrared spectroscopy are variable tool for explaining bonding in metal carbonyl. आपको बताया था लास्ट लेक्चर में। जब ऑर्गेनिक स्पेक्ट्रोस्कोपी की बात करते हो, one H N M R spectroscopy की बात करते हो, that deals with most of the time in organic spectroscopy, because वहां कार्बन होता है, कार्बन के ऊपर लिंक हाइड्रोजन होता है और हाइड्रोजन की ही one H N M R spectroscopy पढ़ते हो। लेकिन अब आप बताइए, जैसे अभी एक आपको एग्जांपल देता हूं, सामने कोई भी कॉम्प्लेक्स जहां पे भी लिखा होगा, यहां पे तो कोई कॉम्प्लेक्स ही नहीं लिखा है, चलिए यहां पे देख लेते हैं, लिखा है कोई कॉम्प्लेक्स? यहां पर भी कोई कॉम्प्लेक्स, हाँ ये रहा। अब बताइए इसमें कौन सा हाइड्रोजन है? हाइड्रोजन है ही नहीं, तो वन एच एन एम आर कैसे हो जाएगी? आप खुद बताइए। अगर आप ग्रेजुएशन में पहुंचे ही नहीं है और अभी टेन प्लस टू में है, इंटरमीडिएट में है, तो ग्रेजुएशन का एग्जाम क्यों दोगे? वही सिंपल सी चीज है, जब इसमें हाइड्रोजन है ही नहीं तो इसमें कैसे one H N M R spectroscopy हो जाएगी? इसलिए ऑर्गेनिक स्पेक्ट्रोस्कोपी मतलब ऑर्गेनिक chemistry में हाइड्रोजन कार्बन बहुत होते हैं, तो वहां पे हम जो स्पेक्ट्रोस्कोपी आइडेंटिफिकेशन के लिए मोस्टली यूज करते हैं दैट इज थर्टीन सी और वन एच एन एम आर, और उसमें भी one H N M R eighty percent use करते हैं, थर्टीन सी भी कम होती है। ये शायद आपको मैं बता चुका हूं। और जब इनऑर्गेनिक को डील करते हैं, स्पेशली हम ओ एम सी कंपाउंड की बात करते हैं, वहां पे स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी और इनको डील करते हैं जहां पे I R spectroscopy useful होती है, इंपॉर्टेंट होती है। Infrared spectroscopy variable tool for explaining bonding in metal carbonyl. It provide regard, uh, information regarding bond order. बिल्कुल है, ये बताएगी कैसे कितना बॉन्ड है, कैसे होगा, वो भी एक्सप्लेन करूंगा। For MC and CO, metal और कार्बन के बीच में कितना बॉन्ड है, क्योंकि हमें पता है मेटल और कार्बोनिल बॉन्ड कैसे बनता है, कुछ ऐसे बनता है। कार्बोनिल हमारा ट्रिपली बॉन्डेड होता है, लेकिन जो इसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है जैसे ही मूव आगे करती है तो इसकी दूसरी फॉर्म बन जाती है रेजोनेटिंग, वो कुछ ये होती है। ये लीजिए एम डबल बॉन्ड और ये ये भी इसकी रेजोनेटिंग फॉर्म है दोनों। अब क्या है, मेटल और कार्बन बॉन्ड बढ़ रहा है घट रहा है, कितना स्ट्रांग है, या सीओ बॉन्ड घट रहा है बढ़ रहा है रेजोनेंस होने से या डोनेशन होने से, वो सब बताएगा कौन, आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी, जिसमें उसी को आप बोलते हो वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रोस्कोपी। आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी को वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रोस्कोपी क्यों कहते हो? क्योंकि IR infrared radiation is used in vibrational spectroscopy. मतलब जब आप कोई स्पेक्ट्रोस्कोपी आप बेसिक पढ़े, रेडिएशन दी जाती है, कंपाउंड क्या होता है, यहाँ पे ऐसे होता है, लोअर स्टेट में होता है, ग्राउंड स्टेट में, इसके ऊपर एक एनर्जी डालते हो तो ये वाइब्रेट करता है, ऊपर जाता है। स्पेक्ट्रोस्कोपी का यही प्रिंसिपल ही यही है कि एनी रेडिएशन जो कि इसको एक्साइटेशन करा सके इतनी गैप का, डेल्टा ई गैप के बराबर एच न्यू है। मान लीजिए ये डेल्टा ई जो गैप है ये इसकी वैल्यू एच न्यू है, तो एच न्यू अमाउंट का अगर इसको हमको मिल जाए अमाउंट तो ये ट्रांजिशन करके वापस आ जाएगा। जैसे ही ऊपर जाएगा तो ऊपर जाने के बाद तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन जैसे ही नीचे आएगा तो जो एनर्जी उसने ली थी तो क्या करेगा, रिलीज करेगा। और जैसे ही रिलीज करता है उसको हमारा डिटेक्टर ऑब्जर्व कर लेता है, और डिटेक्टर के ऑब्जर्व करने से क्या होता है, डिटेक्टर के ऑब्जर्व करने से हमें एक स्पेक्ट्रा मिल जाता है। जैसे ही स्पेक्ट्रा मिलता है उसी को हम स्पेक्ट्रोस्कोपी टेक्निक बोल देते हैं। ये बेसिक प्रिंसिपल है, ये तो आपको आईआर में मतलब एनएमआर में बताया गया, सारी स्पेक्ट्रोस्कोपी में बताया जाता है। उसी तरीके से हम इसको डील करते हैं। यह क्या है, a decrease in the CO bond order और फोर्स कांस्टेंट। अब ये फोर्स कांस्टेंट क्या दिमाग में नहीं आ रहा होगा, मैं एक मिनट रुकिएगा, बस जस्ट बता रहा हूं, कंप्लीट करने दीजिए, सब एक्सप्लेन करूंगा। CO bond order, bond order तो समझ में आ रहा है, बहुत अच्छे से समझाया था। बॉन्ड स्ट्रेंथ, हाथ वाला खींचने वाला एग्जांपल कि कितनी उसकी स्ट्रेंथ है, और force constant can be estimated by studying the CO stretch. इसकी स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी स्टडी करके हमको पता चलेगा कि इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना है या फोर्स कांस्टेंट कितना है, हमको स्टडी करनी पड़ेगी in the infrared spectroscopy. IR spectroscopy को ही वाइब्रेशनल स्पेक्ट्रोस्कोपी कहते हैं, because in vibrational spectroscopy infrared radiations are used. जो वो एच न्यू बताई थी, तो एच न्यू जो लाइट होती है वो कौन सी होनी चाहिए, वाइब्रेशन कराने के लिए हमारी 100 और 1% कौन सी होनी चाहिए, इंफ्रारेड होनी चाहिए, इसीलिए इसको इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी भी बोलते हैं। Similarly force constant is a measure of bond strength and is given by. अब ये कह रहा है जो फोर्स कांस्टेंट होता है उस किस चीज का मेजर करता है कि बॉन्ड स्ट्रेंथ कितनी है। ये फोर्स कांस्टेंट क्या है, बॉन्ड स्ट्रेंथ तो पता है, ये कुछ नहीं है। सिमिलरली आप ऐसे सोचिए, हमको पता है कि यहां से कुछ डिस्टेंस है, तो डिस्टेंस को आप किस में मेजर करते हो, आप किलोमीटर्स में या मीटर्स में मेजर करते हो। सिमिलरली फोर्स का कांस्टेंट मतलब दो बॉन्ड के बीच में कितनी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रही है उसको हम बोलते हैं फोर्स कांस्टेंट, और उसी को ही तो बोलोगे बॉन्ड स्ट्रेंथ की, मतलब उनके दो बॉन्डों के बीच में स्ट्रेंथ कितनी है या दो बॉन्डों के बीच में कितना फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रहा है, that is force of attraction, और उसी को ही बोलते हैं बॉन्ड ऑर्डर, उसी को ही बोलते हैं बॉन्ड डिस्टेंस। शायद ये आपको समझ में आ गया होगा। और इसको रिप्रेजेंट किससे करते हैं, के। ये जो ये जो फॉर्मूला है आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी में पढ़ाया गया है, हुक्स लॉ बोलते हैं। According to the Hooke's law mu is equals to one upon pi under root K upon mu. बहुत कठिन नहीं है, जैसे मैं बोल रहा हूं आप समझ लीजिए, पूरी के पूरी लेक्चर आपको यूं याद होगा, ऐसे ऐसे कैसे। यहां पे जो के है, के क्या है, फोर्स कांस्टेंट है। अगर मैं बात करता हूं, ये इसको बोलते हो आप के, यहां पे इसको के यहां पे लिख लेता हूं मैं, K is equals to फोर्स कांस्टेंट। और फोर्स कांस्टेंट कुछ और नहीं है बच्चों, बताया दो बॉन्ड के बीच में लगने वाले फोर्स फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को क्या बोलेंगे? फोर्स कांस्टेंट कहेंगे। अब अगर हमारा सिंगल बॉन्ड होगा तो आप बताइए फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कैसा होगा? कम होगा। अगर डबल बॉन्ड होगा तो थोड़ा बढ़ेगा, ट्रिपल बॉन्ड होगा तो और बढ़ेगा। मतलब जैसे जैसे बॉन्ड ऑर्डर बढ़ेगा या दो बॉन्ड के बीच की स्ट्रेंथ बढ़ेगी, वैसे वैसे हमारा फोर्स कांस्टेंट बढ़ेगा। क्लियर है कि नहीं? फोर्स कांस्टेंट है। अब हम इसको लिख सकते हैं कि जो फोर्स कांस्टेंट है, फोर्स कांस्टेंट क्या है? फोर्स कांस्टेंट उसको हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं के। फोर्स कांस्टेंट कब बढ़ेगा? ये तो तब बढ़ेगा जब हम इसको डील करते हैं। अगर यहां पे नहीं लिखते हैं, नेक्स्ट पेज पे लिख लेते हैं जिसमें आपको ज्यादा बेटर समझ में आए। ये लीजिए, यहां पे ड्रॉ कर लेते हैं। फोर्स कांस्टेंट जो है उसको रिप्रेजेंट करते हैं के से। ये एक रिलेशन दे रहा हूं, आपने ऑलरेडी पढ़ रखा होगा, बट इसको आप नोट कर लेना, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जो आपको करना है बस आप याद रखना है, आपको इतना याद रखिए। बॉन्ड स्ट्रेंथ के क्या है? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। और ये सब मैं बोल भी चुका हूं पहले, आज पहली बार नहीं बता रहा हूं। और बॉन्ड स्ट्रेंथ किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है? बॉन्ड ऑर्डर के। और बॉन्ड स्ट्रेंथ इसके अगर बराबर है तो ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी के,
बच्चों, लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन, आप ज्वाइन कर सकते हैं Vigyan vriksh के BSc semester and yearly courses को, जो डिज़ाइन किया गया है आपके यूनिवर्सिटी सिलेबस को ध्यान रखते हुए। और दोस्तों, साथ ही ये कोर्स बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल है और इसमें आपको मिलता है complete course in the form of video lectures, lecture notes, previous year question papers and mentorship. ये सब आपको मिलेगा Vigyan vriksh ऐप पर, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
स्ट्रेचिंग, स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी। ये भी बताऊंगा स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी क्या है। अगर जिसने स्पेक्ट्रोस्कोपी अभी तक नहीं पढ़ी तो उसको मैं समझा दूंगा कि स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या होता है। सब डिटेल में आज अभी पढ़ लेंगे एक बार। चलिए ये इसको शॉर्ट में करके इधर लिख लीजिए पहले। फोर्स स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी जिसको आप क्या बोलते हो, म्यू, इसके ही डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। इसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हमने सब कुछ लिख लिया है। अब देखिए यहां पे हम बात कर लिए हैं इस सब की, इनको नीचे एक मिनट लाता हूं, ये लीजिए, ठीक है।
थोड़ा सा यहाँ पे आपको पता है, अब इनको शॉर्ट वर्ड्स में भी लिख सकते हैं, फोर्स को यहाँ पे लिख सकते हैं कि बॉन्ड स्ट्रेंथ जो होती है, या इसी को हम लोग बॉन्ड ऑर्डर भी बोल सकते हैं। ये क्या होता है, ये हमारा वन अपॉन बॉन्ड लेंथ होता है। ये हमको भी पता है कि जैसे जैसे फोर्स कांस्टेंट मतलब बॉन्ड स्ट्रेंथ बढ़ाएंगे, ये हमारा बॉन्ड लेंथ कम होती जाती है, याद होगा। ये हमारे दो रिलेशन हैं, इनको आप देख लीजिए। अब इनको ओवरऑल दोनों को कंबाइन कर लेते हैं, जिससे आपको समझ में आ जाएगा। इसको लिख लेते हैं force constant, that is bracket में K is directly proportional to the bond strength is directly proportional to the bond order is directly proportional to the one upon bond length, याद होगा बॉन्ड अपॉन बॉन्ड लेंथ। और इसको भी बोल सकते हैं स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी ब्रैकेट में लिख लीजिए म्यू। ये हमारा ओवरऑल कंक्लूजन है आज के लेक्चर का। अगर ये आपने याद कर लिया, ये याद कर लिया तो ये मान लीजिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मैं बहुत कम ही जगह लिखवाता हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट, और अगर लिखवा रहा हूँ तो उससे समझिए हर जगह ये काम आने वाला है, सिर्फ और सिर्फ ओएमसी में नहीं, स्पेक्ट्रोस्कोपी में भी काम आएगा, सब जगह। आप देख लीजिए, जल्दी से मैं एक बार समझाता हूँ। यहाँ पे फॉर्मूले में समझिए, देखिए ये यहाँ इस फॉर्मूले से अगर देखेंगे अकॉर्डिंग टू हुक्स लॉ, यहाँ पे आप बताइए ये क्या है, अगर अंडर रूट में भी है तो ये इसके कैसे है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, और ये इनवर्स में प्रोपोर्शनल है। तो हम ये बोल सकते हैं कि नहीं कि mu is directly proportional to F, sorry mu is directly proportional to K. और यही अभी हमने प्रूफ भी किया है कि जो हमारा फोर्स कांस्टेंट है या म्यू है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। देखिए यहाँ पे हमारा क्या है, ये हमारा के है, और ये यहाँ पे क्या है, ये हमारी स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी। दोनों एक दूसरे के डायरेक्ट प्रोपोर्शनल है, सिर्फ बॉन्ड लेंथ इन सबके इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। रीजन है जैसे जैसे हमारा फोर्स कांस्टेंट बढ़ेगा, बॉन्ड स्ट्रेंथ बढ़ेगी, बॉन्ड ऑर्डर बढ़ेगा या स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, तो बॉन्ड लेंथ उतनी कम होगी, क्योंकि उतना फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ रहा है। शायद ये समझ में आ गया होगा। इसी के ही रिलेशन का पूरा यूज करना है, याद रखिएगा। जहां भी बॉन्ड स्ट्रेंथ हमारी बढ़ रही होगी तो वहां स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी भी बढ़ेगी, जहां बॉन्ड ऑर्डर बढ़ रहा होगा वहां हमारी स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी भी बढ़ेगी, क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। और अगर स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी बढ़ रही होगी, बॉन्ड ऑर्डर बढ़ रहा होगा, तो बॉन्ड लेंथ कम रही, हो रही होगी। शायद ये समझ में आ गया होगा। चलिए हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट स्लाइड पे अपनी। The larger the force constant the stronger is the bond. Force constant जितना ज्यादा होगा स्ट्रॉन्गर विल द बॉन्ड, यही हमने समझा, पूरा लेक्चर पीछे वाले कंक्लूजन से ही है। फिर हमारा क्या है, and higher will higher will be the stretching frequency. अगर हमारा फोर्स कांस्टेंट ज्यादा होगा तो बॉन्ड ज्यादा स्ट्रॉन्गर होगा और स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी। यही तो रिलेशन हमने निकाला है। फोर्स कांस्टेंट ज्यादा होगा तो बॉन्ड स्ट्रेंथ ज्यादा होगी और ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल में स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी है। देख लीजिए सारे एक दूसरे के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, सिर्फ बॉन्ड लेंथ से इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। Similarly a triple bond has a higher force constant, क्योंकि उनके बीच में तीन बॉन्ड है, and a double bond has a Which in turn has a higher frequency than single bond. मतलब सबसे ज्यादा ट्रिपल बॉन्ड में स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी होगी, देन सिंगल, डबल बॉन्ड में होगी, देन सिंगल बॉन्ड में होगी। शायद आपको समझ में आया होगा क्यों, क्योंकि उनके बीच में ट्रिपल बॉन्ड है, ट्रिपल बॉन्ड है तो बॉन्ड स्ट्रेंथ ज्यादा, बॉन्ड ऑर्डर ज्यादा, फोर्स कांस्टेंट ज्यादा, स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी ज्यादा, और उसका बॉन्ड लेंथ कम हो जाएगा क्योंकि ट्रिपल बॉन्ड है, इनवर्स रिलेशन रखता है। In other word triple bond has a higher frequency, बिल्कुल सही बात है, और वेव नंबर बिल्कुल सही बात है, देन ए डबल बॉन्ड बिल्कुल सही है। For example the wave number in case of C triple bond, C triple bond C, ये लिखिएगा सी ट्रिपल बॉन्ड सी लिखा हुआ है, बॉन्ड इज 2200। जो हमारा ट्रिपल बॉन्ड एल्कीन का, एल्काइन का होता है वो कितना होता है, 2200 होता है, but in case of C double bond C मतलब एल्कीन का कितना होता है, 1640 या 1650 होता है। While in case of C double bond C मतलब सिंगल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड वाले का 2200, सी डबल बॉन्ड सी वाले का 1650 और सी सिंगल बॉन्ड सी वाले मतलब सिंगल जो हमारा एल्केन होता है उसका 1000 सेंटीमीटर इनवर्स है। यहाँ पे सेंटीमीटर इनवर्स ऊपर पे लगा हुआ है, यहाँ पे भी सेंटीमीटर इनवर्स में ही है, याद रखिएगा। तो कहने का मतलब क्या है, जैसे जैसे बॉन्ड ऑर्डर डिक्रीज कर रहे हैं वैसे वैसे फोर्स कांस्टेंट कम होगा, वैसे वैसे स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी भी कम होगी क्योंकि बॉन्ड स्ट्रेंथ कमजोर हो रही है। वही चीज यहां पे लिखी थी। तो यहां पे लिखा है फ्री सीओ, जहां पे फ्री सीओ का कहने का मतलब क्या है, उसके बीच में तीनों के तीनों बॉन्ड प्रेजेंट है, मतलब फ्री सीओ में मैक्सिमम होगी हमारी, यही बताना है। Free CO shows infrared stretching frequency at 4143, मतलब ये जो हमारी है 4143 है। तो एक तरह से ये मान लीजिए कि सी सीओ में मैक्सिमम कितनी हो सकती है, 2143। क्यों? क्योंकि यहां भी कोई बैक डोनेशन नहीं हुई, प्योरली ट्रिपल बॉन्ड है और प्योर ट्रिपल बॉन्ड के होने के में मैक्सिमम होगी, क्योंकि उसके बाद जितनी बैक डोनेशन होगी उतना ये टूटता जाएगा, क्योंकि मेटल और कार्बन का बॉन्ड बढ़ेगा तो कार्बन और ऑक्सीजन का बॉन्ड घटेगा। यहां पे यही तो दिखाया था, जैसे जैसे मेटल और कार्बन का बॉन्ड बढ़ेगा वैसे कार्बन और ऑक्सीजन का बॉन्ड घटेगा। यहां ट्रिपल था और ये सिंगल था, तो जैसे ही ये डबल हुआ तो ये भी ट्रिपल से डबल हो गया, मतलब ये डिक्रीज होगा, ये इंक्रीज होगा तो ये डिक्रीज होगा, सिंपल सी चीज थी। तो यहां पे आपके सामने सारा डेटा लिखा हुआ है और यहां पे there is a considerable decrease in the stretching frequencies of CO in the metal carbonyl. Metal के कार्बोनिल में ये फ्री सीओ है, लेकिन मेटल के जैसे ही लिंक कराओगे तो उसकी स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी में डिक्रीज होगा। क्यों होगा? क्योंकि वहां बैक डोनेशन होगी और जो सी और ओ के बीच में बॉन्ड की स्ट्रेंथ है वो डिक्रीज होगी, क्योंकि मेटल और कार्बन के बीच में बॉन्ड स्ट्रेंथ बढ़ रही है तो कार्बन और ऑक्सीजन की कम होगी। शायद ये आपको समझ में आया होगा। यहां पे अगर मैं ड्रॉ कर देता हूं M C triple bond O, उसी की ही resonating form M Double bond C double bond O. जैसे ही इधर ये स्ट्रांग हो रहा है ये कम हो रहा है, यही चीज यहाँ बताया गया है। Depending upon the way of carbon monoxide is bonded to the transition metal, stretching frequencies of CO varies. मतलब किस तरह से सीओ जुड़ा है, डिक्रीज तो कंफर्म है, याद रखिएगा डिक्रीज मेटल के साथ गया तो स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसीज डिक्रीज तो कंफर्म है, लेकिन किस टाइप में गया ये डिपेंड करता है और उतना ज्यादा वेरिएशन होगा। वही चीज है। फिर carbon monoxide can bound in a three different manner, तीन डिफरेंट तरीके से बंध सकता है। एक हमारा मेटल ये हो, ये हमारा मेटल हो, इसके साथ सीओ जुड़ा हो टर्मिनल पोजीशन में, टर्मिनल पोजीशन में जुड़ेगा तो ये होगी। फिर हो सकता है डबली ब्रिजिंग, मतलब एक मेटल हो और दूसरा मेटल हो, उन दोनों को कनेक्ट करने वाला सिर्फ और सिर्फ एक सीओ हो। मैंने बताया था व्हाट इज ब्रिजिंग, दो पॉइंटों को मिक्स करने वाली चीज, दो पॉइंटों को लिंक करने वाले को हम ब्रिज बोलते हैं। यहां पे सीओ क्या करेगा, दो पॉइंटों को मिला रहा है, इसलिए इसको डबली ब्रिज बोलेंगे। यहां पे तीन तीन मेटल को लिंक कर रहा है, इसलिए इसको क्या बोलेंगे, ट्रिपली ब्रिज बोलेंगे। किन्हीं नदी के ऊपर बना हुआ पुल या ब्रिज क्या काम करता है, इधर की रोड या इधर की जो हमारी लैंड है उन दोनों को लिंक करने का काम करता है, उसी को ब्रिज बोलते हैं। यहां पे दो मेटल को लिंक करने का काम सीओ करता है, इसलिए ये भी सीओ ब्रिजिंग होता है। यहां पे दो मेटल को करता है डबली ब्रिजिंग, ये तीन को करता है ट्रिपली ब्रिजिंग। शायद ये समझ में आ गया होगा। यहां पे देखिए स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसीज दी गई है, टाइप ऑफ सीओ कौन कौन से हैं, सीओ कितनी तरीके हो सकते हैं। एक तो सबसे पहले फ्री सीओ हो सकता है, एक टर्मिनल सीओ मतलब खाली मेटल से लिंक हो जाए, फिर दूसरा कैसा ब्रिजिंग, दो मेटल हो उनसे लिंक हो जाए, एक हमारा सीओ, एक कैसा हो सकता है ट्रिपली वाला, मतलब एक मेटल दो मेटल एक नीचे मेटल, इन तीनों से एक साथ लिंक हो जाए, जो कि ये वाला एग्जाम्पल। इनकी स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसीज अब आप खुद बताइए, थोड़ी देर पहले बता रहा था कि यहां पे सबसे ज्यादा इसकी होगी जब खुद का, जब खुद अकेले सीओ होगा तब मैक्सिमम होती है, वो एक, जो है 2143 होती है। मेटल जैसे ही आता है तो क्या होता है, डिक्रीज होना शुरू हो जाती है, क्योंकि मेटल अपनी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इसको देना शुरू करता है और यहां पे इसका, इसके बीच में बॉन्ड बढ़ेगा और इसमें कम होगा, तो इसका बॉन्ड स्ट्रेंथ बढ़ेगा, बॉन्ड स्ट्रेंथ बढ़ेगा, बॉन्ड ऑर्डर बढ़ेगा, बॉन्ड ऑर्डर बढ़ेगा, फोर्स कांस्टेंट बढ़ेगा, फोर्स कांस्टेंट बढ़ेगा, तो स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी किसकी, इन दोनों की। लेकिन इसके आने की वजह से, इसके आने की वजह से क्या होगा, सीओ का बॉन्ड ऑर्डर डिक्रीज हो रहा है, खुद ही देखिए डबल बॉन्ड हो रहा है, डबल बॉन्ड हो रहा है मतलब डिक्रीज हो रहा है, तो बॉन्ड स्ट्रेंथ भी डिक्रीज होगी, फोर्स कांस्टेंट भी डिक्रीज होगा और स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी भी डिक्रीज होगी। इसीलिए सीओ वाली की तो 2143 होती है, लेकिन जैसे ही पहला मेटल आता है, पहला मेटल के आने से ही 2125 से 1900 की रेंज में ही रह जाता है। इनकी सब यूनिट सेंटीमीटर इनवर्स में ही है, याद रखिएगा। तो एक अगर हमारा मेटल है तो थोड़ी डिक्रीज होगी। अब आप खुद सोचिए, एक सीओ है उसने बैक डोनेट की तो थोड़ी डिक्रीज हुई। अगर दो दो मेटल हम इसमें बैक डोनेट कराएं, यहां से भी बैक डोनेट करें और यहां से भी बैक डोनेट, इसमें तो एक ही बैक डोनेट कर रहा है तो इतना डिक्रीज हुआ। और जब दो दो मेटल करेंगे तो क्या होगा, ज्यादा बैक डोनेशन होगी और ये वाला बॉन्ड और ज्यादा टूटेगा, और ज्यादा टूटेगा तो और पुअर होगा, और बॉन्ड ऑर्डर कम होगा, बॉन्ड स्ट्रेंथ कम होगी, बॉन्ड स्ट्रेंथ कम होगी, फोर्स कांस्टेंट कम होगा, फोर्स कांस्टेंट कम होगा तो इसकी स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी और कम हो जाएगी। शायद ये समझ में आया होगा, अगर ये नहीं आया तो और अभी समझा देता हूं। लास्ट एग्जांपल इसमें, यहां पे तीन तीन मेटल है तो पहले एक देने से कम हुआ, फिर दो देने से कम हुआ, इसमें तो तीन तीन मेटल बैक डोनेट कर रहे हैं उसकी एक एंटी बॉन्डिंग में, मतलब यहां तो भयंकर वाली कम होनी है, यहां पे तो स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा कम होने वाली है। इसीलिए टर्मिनल में 2125 से 1900 है, यहां पे डबली में जैसे ही डबल बॉन्ड हुआ तो और कम हुई, कितना कम हो गई, 1850 से 1700 है, 1700 है। और उसके बाद जो ट्रिपली वाली है उसकी तो बिल्कुल ही कम है, कितनी हो गई, 1700 से 1600 सेंटीमीटर इनवर्स हो गई। ये समझ में आ गया क्यों डिक्रीज हो रही, क्योंकि बैक डोनेशन का बढ़ रहा है। ये देखिए एक मेटल से बढ़ रहा था तब हमारा यहां पे इसका तो बढ़ गया, लेकिन सीओ का कम हो रहा है। ये सारे सीओ के लिखे हैं, एम और सी का नहीं। अगर इसमें पूछा जाए एम और सी में किसमें ज्यादा होगा, तब तो सबसे ज्यादा इसकी होगी, क्योंकि मेटल ज्यादा बैक डोनेट कर रहा है, बॉन्ड स्ट्रेंथ मेटल और कार्बन की बढ़ रही है, और बॉन्ड स्ट्रेंथ बढ़ रही मतलब फोर्स कांस्टेंट बढ़ रहा, मतलब बॉन्ड ऑर्डर बढ़ रहा, बॉन्ड ऑर्डर बढ़ रहा मतलब स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है किसकी, मेटल और कार्बन की, लेकिन कम किसकी हो रही, सीओ की। अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखे होंगे तो यहां पे ट्रिपल बॉन्ड दिखा रहा हूं, यहां पे डबल बॉन्ड दिखा रहा हूं, यहां पे सिंगल बॉन्ड दिखा रहा हूं। रीजन इज बिहाइंड दिस कि यहां पे हमारा बैक डोनेशन की वजह से बॉन्ड कम होते जा रहे हैं। इसी बॉन्ड कम होने की वजह से तो स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी कम हो रही, इसी बॉन्ड ऑर्डर के डिक्रीज होने ही की वजह से तो हमारी स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी और फोर्स कांस्टेंट कम हो रहा है। ये समझ में आ गया होगा। तो देखिए उसी के बिहाफ पे सारी चीजें और समझाई गई हैं आपको। Free CO has stretching frequencies of 2143। Terminal CO group in a neutral metal carbonyl are found in the range 21 से 1900, मतलब जब खाली सीओ अकेले है तो 2143 है, सिर्फ न्यूट्रल वाला आया तो थोड़ी बहुत बैक डोनेशन कर दी तो थोड़ी बहुत डिक्रीज हो गई, और कितनी हुई 2125 से 1900, जो पीछे उसी का यहाँ पे डिफाइन किया गया है। Showing clearly the reduction in the CO bond order. इससे हमें यह प्रूफ हो रहा है कि सीओ का बॉन्ड ऑर्डर डिक्रीज हुआ। आप कहेंगे कैसे हुआ, अरे यही तो बताया कि अगर स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी किसी की घट रही है दैट मींस उसका फोर्स कांस्टेंट कम हो रहा होगा, क्योंकि हुक्स लॉ का फॉर्मूला ही ऐसे है। अगर ये चीज कम हो रही दैट मींस ये कम हो रहा होगा। और के क्या है, के हमारा है फोर्स कांस्टेंट, फोर्स कांस्टेंट होती बॉन्ड स्ट्रेंथ, बॉन्ड स्ट्रेंथ होती बॉन्ड ऑर्डर, मतलब बॉन्ड ऑर्डर कम हो रहा होगा। यही समझाया था, यही समझाया था, ये यहां पे मैंने एक्सप्लेन भी कर दिया। Moreover when changes are made that should increases the metal carbon back bonding, मतलब मेटल कार्बन की बैक बॉन्डिंग तो बढ़ रही है, the CO frequencies are shifted to even lower values. जैसे जैसे हम मेटल कार्बन की बैक बॉन्डिंग बढ़ाते जाएंगे, बैक डोनेशन बढ़ाते जाएंगे, वैसे वैसे वैल्यू कम होंगी। अगर नहीं याद हो तो ये देखिए यहां से देख लीजिए, यहां जैसे जैसे मेटल बढ़ा रहे हैं, मतलब हर, अगर ये मान लीजिए दो इलेक्ट्रॉन ये डोनेट कर रहा है, मान लेते हैं दो इलेक्ट्रॉन ये डोनेट कर रहा है, दो ये कर रहा है, दो ये कर रहा है, ये अकेले दो डोनेशन कर रहा है तो यहां पे थोड़ी डिक्रीज हुई। अब यहां चार का बैक डोनेशन हो रहा तो ज्यादा कम होगी, और यहां तीन मेटल है सब दो दो देंगे तो छह छह इलेक्ट्रॉनों का बैक डोनेशन, मतलब सबसे कम इसकी होगी। और एक्सपेरिमेंटल डेटा के अकॉर्डिंग यहां प्रूफ भी है सबसे कम इसकी सत्रह सौ से सोलह सौ हो जाती है, आपके सामने डेटा लिखा गया है। फिर बात यहां पे हम लोग कर लिए हैं Example, if some CO groups, uh, some CO groups are replaced by ligand with a low or negligible back bonding eligibility, मतलब अगर CO को रिप्लेस करके कैसे ऐसे हम लिगेंड ले आए जो कि बैक बॉन्डिंग ना कर रहे हो तो क्या होगा, those CO group that are left, जो बचे हैं वो must have d pi electron from the metal to prevent the accumulation of negative charge. क्या कह रहा है कि यहां पे क्या होगा कि d more d pi electron from the metal to prevent the accommodation of negative charge. जैसे जैसे सीओ हटेंगे और कोई लिगेंड आएगा तो वो और ज्यादा इलेक्ट्रॉन लेंगे, कहां से, मेटल से, और मेटल से लेंगे तो क्या होगा, मेटल कार्बन की तो बॉन्ड स्ट्रेंथ बढ़ेगी लेकिन कार्बन ऑक्सीजन की बॉन्ड स्ट्रेंथ घटेगी, और बॉन्ड स्ट्रेंथ घट गई। पूरे चैप्टर में मेटल कार्बन की कहीं पे नहीं है, सिर्फ पढ़ना हमें किसका है, सीओ का, लेकिन क्योंकि उस मेटल कार्बन के बॉन्ड की वजह से ही सब होता है इसलिए बार बार बीच में नाम आ रहा है। लेकिन जितनी भी डेटा मिलेगा, जितनी भी वैल्यूज मिलेंगी और जितना एक्सप्लेनेशन मिलेगा वो कार्बोनिल का मिलेगा। मेटल कार्बन का तो सिर्फ बताने के लिए है कि कैसे बढ़ा रहा है इसलिए वहां कम हो रही है। रीजन हमें मेन पढ़ना क्या है, सीओ का। कहीं भी कोई वैल्यू लिखी हो वो सीओ की होगी, मेटल कार्बन की कहीं नहीं दिखेगी पूरे चैप्टर में आपको। वही चीज कह रहा है कि जैसे मेटल्स अगर हमको उसको न्यूट्रलाइज करना है कॉम्प्लेक्स का तो डी इलेक्ट्रॉन और लेने पड़ेंगे मेटल से, और मेटल से जैसे ही और आएंगे तो क्या होगा, बैक डोनेशन ज्यादा होगी, सीओ बॉन्ड हमारा और टूटेगा, बॉन्ड स्ट्रेंथ और कम होगी और लोअर हो जाएंगी स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसीज की वैल्यू। वही मैंने यहां पे लिखा हुआ है एज एन एग्जाम्पल, एग्जाम्पल दिया है। देखिए इसमें छह के छह कैसे हैं, सीओ ग्रुप है, सारे के सारे बराबर पाई एक्सेप्टर हैं, और इनका इसकी वैल्यू कहां जा रही है, दो हजार। याद करिए प्योर सीओ, खाली सीओ की लेते हो तब कितनी होती है, वो होती है इक्कीस सौ तैंतालीस। यहां पे लिख लीजिए म्यू सीओ जो होती है खाली वो होती है इक्कीस सौ तैंतालीस सेंटीमीटर इनवर्स। लेकिन अब बात कर रहा है जैसे ही मेटल लगाया है तो निगेटिव मतलब न्यूट्रल, थोड़ी बहुत तो बैक डोनेशन करेगा, जैसे ही डोनेशन करेगा तो देखिए थोड़ी कम हो गई, कितनी, लगभग डेढ़ सौ के आसपास कम हो गई। क्यों? क्योंकि बैक डोनेशन हुई है due to the terminal carbonyl, उसकी वजह से कम हुई।
When three of the carbon monoxide group are replaced by amine group, तब उस समय इनकी कितनी कम हो जाती है, मतलब जब एमाइन ग्रुप की आ, लगा के हम चेक करते हैं तो C R C O six की जगह दो सी, तीन सी ओ हटाए तो C R C O three और डाइइन हमारा हो गया, मतलब यहाँ पे तीन हमारे अमोनिया अमाइन ग्रुप आ जाएंगे। इस ग्रुप का एडिशन करेंगे, उससे देखने को क्या मिलेगा, the stretching frequencies due to C O group should be lowered greater extent, और घट जाएंगी। मतलब पहले तो कहां से कहां घटी है, पहले तो यहां तैतालीस, इक्कीस सौ तैंतालीस से दो हज़ार कम हुई, लेकिन अब कह रहा है कि म्यू सीओ और घटेगा और कहां तक, उन्नीस सौ तक चला जाएगा। कब? जब सीओ नहीं होगा, कोई ऐसा आएगा जो कि इलेक्ट्रॉन मेटल पे दे रहा है, और मेटल पे इलेक्ट्रॉन देने का मतलब है मेटल बैक डोनेट करेगा, और कहां करता है, कार्बोनिल पे, और कार्बोनिल पे करेगा तो सीओ का बॉन्ड ऑर्डर डिक्रीज होगा, बॉन्ड ऑर्डर डिक्रीज मतलब bond distance decrease, bond distance decrease तो स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी भी डिक्रीज होंगी, और कितना डिक्रीज हो जाएंगी, सत्रह सौ या उन्नीस सौ के आसपास पहुंच जाएंगी। सोच लीजिए ऐसा डिक्रीज हो रहा है। आपके सामने मैंने डेटा भी लिख दिया है। चलिए हम मूव करते हैं, आपके सामने कंपाउंड बनाए। तो देखिए इक्कीस सौ पच्चीस से उन्नीस सौ, मतलब इक्कीस सौ से उन्नीस सौ के रेंज में रहता है। इक्कीस सौ से उन्नीस सौ की रेंज में होने से देखिए यहाँ पे वही हम लोगों ने यहाँ पे डिफाइन कर दिया, यहाँ पे डिसाइड कर दिया है कि दो हज़ार आ रहा है दोनों इन बिटवीन में। लेकिन जैसे अब इस कार्बोनिल को हटाओगे तो ये इतनी कम कैसे हो गई, इसका भी एग्जाम्पल देता हूं आपको। देखिए यहां पे ये सारे इक्विवेलेंट पाई एक्सेप्टर, आपको बताया था कार्बोनिल जो होते हैं पाई एक्सेप्टर होते हैं क्योंकि उनकी एंटी बॉन्डिंग खाली होती है, वो वहां इलेक्ट्रॉन ले लेते हैं। लेकिन इसमें क्या होगा, ये वाले नाइट्रोजन के पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होती है। अब देखिए नाइट्रोजन के इलेक्ट्रॉन पेयर क्या करेंगे, नाइट्रोजन के इलेक्ट्रॉन पेयर, नाइट्रोजन के इलेक्ट्रॉन मेटल को डोनेट करेंगे, मेटल को ये भी डोनेट करेगा, ये भी मेटल को डोनेट करे। याद करिए मैं बताया था कि एल्कीन हो चाहे कार्बोनिल हो, मेटल को जैसे ही इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देती है, metal can not accommodate electron density over it, वो अपने ऊपर एकोमोडेट नहीं कर पाता है। तो क्या होता है, मेटल अपनी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बैक डोनेट करता है कार्बोनिल पे। तो यहां पर तो और ज्यादा बढ़ रही है, पहले जो सिग्मा बॉन्ड से बढ़ गई बढ़ गई, लेकिन ये लोन पेयर से भी बढ़ा रहा है, इसकी वजह से यहां पे निगेटिव चार्ज बढ़ेगा। और जैसे निगेटिव चार्ज बढ़ेगा, अब आप खुद बताइए, जब सीओ की सिग्मा बॉन्ड मतलब ये वाली से तो बढ़ ही रहा है, इससे बढ़ रहा है, इससे बढ़ रहा है, उसके एडिशनल जो लोन पेयर होता है उससे भी वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ा रहा है। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी पहले जो बढ़ रही थी उससे तो कम हो रहा था इतना, अब इसकी वजह से क्या होगा, और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी आएगी, मेटल क्या करेगा, metal can not accommodate electron density over it, तो यहां पे क्या करेगा, ये फिर से बैक डोनेट करेगा। पहले दो चार इलेक्ट्रॉन कर रहा था, अब ये दो जो दो चार इलेक्ट्रॉन आ रहे ये और फिर से कर देगा सीओ को, तो क्या होगा, फिर से वही होगा कि मेटल कार्बन का बॉन्ड और स्ट्रांग होगा, लेकिन, लेकिन मेटल कार्बन का तो हमको पढ़ना ही नहीं है, मेटल और कार्बन का तो स्ट्रांग होगा, लेकिन यहां पे जो बेचारा, यहां पे हमारा अगर देखेंगे इस जगह, यहां पे मेटल और कार्बन का तो स्ट्रांग हो जाएगा, लेकिन यहां जो ये वाला बॉन्ड है ये वीक होता जाएगा, ये जितना स्ट्रांग होगा ये उतना वीक होगा। तो यहां पे एमसी बॉन्ड हमारा स्ट्रांग हो रहा है, सीओ बॉन्ड डिक्रीज हो रहा है, इतना डिक्रीज होता आता है कि 2143 से लेकर 2000 तो यहीं आ गई थी, और ये 2000 से घट के 1900 तक पहुंच जाती है, इवन 1760 तक भी पहुंच जाती है। आपके सामने डेटा लिखा है, शायद ये समझ में आ गया होगा। The oxidation state of a metal also influence the CO stretching frequency. जो मैंने ये बता दिया है वही चीज यहां पे अब लिखी है कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मेटल के पास जितनी ज्यादा होगी उतना सीओ स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी कम होगी, because जहां ये बढ़ेगी तो ये इधर देगा और इधर देगा तो ये इधर आएगा, और डबल बॉन्ड से सिंगल बॉन्ड, मतलब ट्रिपल बॉन्ड से डबल बॉन्ड और डबल बॉन्ड से सिंगल बॉन्ड, और हमें पता है जैसे जैसे बॉन्ड ऑर्डर कम, बॉन्ड स्ट्रेंथ कम, तो स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी भी कम। सबसे पहले ही रिलेशन लिखाया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, रट लीजिए वो, ठीक है, उसको आपको रट लेना है पूरा। तो ये देख लीजिए यहां पे बना है, यहां पे ऑक्सीडेशन स्टेट का बता रहा है, इन्फ्लुएंस करेगा in case of a negatively charge carbonylated anions, मतलब कह रहा है कि जो एनायन होते हैं या और कौन से ये वाले कॉम्प्लेक्स जहां पे टू माइनस जिसका नाम मैंने बताया था कॉलमैन रिएजेंट, या यहां पे ये वाला कॉम्प्लेक्स, इनके ऊपर निगेटिव चार्ज है तो ये क्या करेंगे, मेटल कार्बोनिल के ऊपर फटाफट इलेक्ट्रॉन भेजेंगे, जैसे यहां भेजेंगे, और भेजेंगे तो हमारा सीओ स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी कम होगी और बहुत कम होगी। और जैसे जैसे यहां पे एक है तो ये थोड़ा कम करेगा, इसके पास तो दो दो निगेटिव चार्ज हैं, ये तो यहां पे एफई क्या करेगा, इसके पास दो निगेटिव चार्ज हैं और ये चार सीओ लगे हैं, तो इस वाले सीओ को एक को फटाफट भेजेगी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, तो ये वाला बॉन्ड और वीक होगा, बॉन्ड स्ट्रेंथ कम हुई, बॉन्ड ऑर्डर कम हुआ तो स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी भी कम हुई। शायद ये आपको समझ में आ गया होगा। यहां पे बोल रहा है the negative charge must be taken from the metal atom and pushed into the, या देखो pushed into the anti bonding orbital of carbon monoxide. Lecture के स्टार्टिंग से यही तो बता रहा हूं कि metal can not accommodate electron density over it, तो ये जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी वो एंटी बॉन्डिंग में भेजेगा, जैसे जैसे एंटी बॉन्डिंग में भेजेगा तो सीओ का बॉन्ड टूटेगा, और टूटेगा तो बॉन्ड स्ट्रेंथ कम, बॉन्ड स्ट्रेंथ कम तो स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी कम। ये समझ में आ गया होगा। As a result there must be a more pi back donation from the metal to the anti bonding pi star orbital of carbon monoxide. बिल्कुल सही बात है। This would Lead to further weakening of CO. मतलब पहले ट्रिपल बॉन्ड से यहाँ प्योर ट्रिपल से थोड़ा कम हुआ और यहाँ पे थोड़ा कम हुआ, और जब ये निगेटिव निगेटिव चार्ज आए ये तो और ही कम कर देंगे और पुअर कर देंगे सीओ बॉन्ड को, क्योंकि इससे जितना ज्यादा इधर बॉन्ड बनेगा उतना ये वाला कम होगा। ये शायद समझ में आ गया होगा। यहां से फिर होगा the higher the negative charge the greater should be lowering in CO stretching frequencies. कुछ नया नहीं है भैया, ये कुछ नया नहीं है, क्योंकि जैसे जैसे निगेटिव चार्ज बढ़ेगा metal can not accommodate negative charge. जब न्यूट्रल वाला बैक डोनेट कर रहा है तो जैसे निगेटिव चार्ज होगा तो थोड़ा करेगा, और जिनके ऊपर दो दो निगेटिव हो तो वो तो भर के करेंगे, और जितना ज्यादा करेंगे बैक डोनेट उतनी लोअर होगी स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी। यही यहां पे लिखा हुआ है। फॉर एग्जाम्पल बता रहा सी आर सी ओ सिक्स का कितना होता है, यहां पे दिखा है, देखिए C R C O six ही तो है, वो 2000 है, और, अ, C R C O six and isoelectronic, isoelectronic क्यों है आपको पता है, क्रोमियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है, 24 होता है, वेनेडियम का सॉरी हाँ यहाँ पे 24 होता है, क्रोमियम का 24 होता है, इसका वेनेडियम का कितना होता है 23। लेकिन निगेटिव लेने का मतलब है कोई भी एक इलेक्ट्रॉन ले लेता है 23 प्लस 1 मतलब ये भी 24 है। सोडियम एक इलेक्ट्रॉन देने के बाद 10 हो जाता है, क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन लेके लेने के बाद 18 हो जाता है। सिमिलरली जो 23 वाला है एक इलेक्ट्रॉन अगर दे देगा, यहां से अगर दे देता तो 22 होते, लेकिन निगेटिव है मतलब ले रहा है तो 24 हो गया। 24 इलेक्ट्रॉन यहां भी है, 24 यहां भी है, 6 सीओ यहां भी है, 6 सीओ यहां, मतलब आइसो इलेक्ट्रॉनिक है, तो यही बोल रहा है। लेकिन डिफरेंस क्या है, ये न्यूट्रल है, इसकी इलेक्ट्रॉन बैक डोनेशन की पावर जो होगी कम होगी, यहां पे थोड़ा थोड़ा दे रहा है इसलिए थोड़ा डिक्रीज हुआ है, यहां 2143 से 2000 आया। लेकिन जो लोग जहां पे निगेटिव चार्ज है तो बैक डोनेशन तो पहले ही हो रही थी और निगेटिव चार्ज आने की वजह से और ज्यादा बैक डोनेशन होगी, तो ये जो यहां से इतनी कम हुई तो ये और ज्यादा कम हो जाएगी, वो 1900 के आसपास पहुंच जाएगी, 1800 पहुंच जाएगी। यहां पे हम देख लेते हैं कितनी वैल्यू हम लोगों ने यहां पे लिखी हुई, is more negative charge the frequency shift to 1860, कितनी 2000 यहां इसकी होनी चाहिए, फ्री वाले की तो इतनी है, न्यूट्रल वाले कितनी है, और एक निगेटिव चार्ज आते ही 1860 हो गया। द फ्रीक्वेंसी फाउंड इसकी 2000, ये देखो यहां भी लिखा है, डेटा पे भी लिख दिया है। नेक्स्ट देख लेते हैं, on the other hand the effect of a placing positive charge on the metal. देखिए निगेटिव चार्ज होने से तो बैक डोनेशन हो रहा है, लेकिन मैंने क्या बोला, the metal can not accommodate negative charge on it, negative charge नहीं रख रहा है, लेकिन अगर मेरे पास खुद ही डिफिशियंसी हो जाए तो मैं किसी को क्या दूंगा। अगर मेरे पास बहुत पैसा होगा तभी तो मैं किसी को डोनेट करूंगा, लेकिन मेरी खुद की कॉलेज की फीस साठ हजार रुपए है और मेरे अकाउंट में तीस हजार ही हो, तो मैं किसको कैसे दे पाऊंगा। किसी भी फ्रेंड को हो, कितना भी बेस्ट फ्रेंड हो, तो मैं उसको कैसे डोनेट कर सकता हूं, क्योंकि मेरे खुद के कॉलेज की फीस सिक्सटी थाउजेंड है और अकाउंट में मेरे थर्टी है, तो मैं कैसे दे सकता हूं, क्योंकि मुझे खुद ही चाहिए तीस हजार रुपए, तो मैं खुद ही किसी ना किसी से शेयर करूंगा या मांग के लूंगा कि भैया दे दीजिए, फीस जमा करनी। सिमिलरली जिन भी मेटल के ऊपर पॉजिटिव चार्ज होगा तो उनके ऊपर क्या होगी, डिफिशियंसी। पॉजिटिव चार्ज का मतलब अपना इलेक्ट्रॉन किसी को दे चुके हैं पहले और उनके पास खुद डिफिशियंसी है, और निगेटिव चार्ज होने का मतलब कि वो न्यूट्रल थे और किसी से लेके बैठे, एक्स्ट्रा चार्ज आ गया है। तो यहां पे जो पॉजिटिव चार्ज होगा तो क्या होगा, तो न्यूट्रल वाले न्यूट्रल होते हैं, लेकिन जब पॉजिटिव चार्ज होगा तो उसकी वजह से जो न्यूट्रल वालों में बैक डोनेशन होती है वो भी नहीं हो पाएगी। तो यही एक्सप्लेन किया गया है। On the other hand effect of placing positive charge on the metal in metal carbonyl will have reverse effect. कौन सा रिवर्स इफेक्ट? निगेटिव चार्ज होता है तो डोनेशन करता है और स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी कम होती है, लेकिन न्यूट्रल वाले में क्या होता है तो थोड़ी बहुत बैक डोनेशन होती है क्योंकि वहां पे थोड़ी बहुत मेटल की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। लेकिन पॉजिटिव के आने से क्या होगा, जो बैक डोनेशन हो रही थी वो भी नहीं होगी। मतलब ये जो हम यहां ऐसे लिखते हैं और उसके बाद इसको शो करते हैं ऐसे, ये तो न्यूट्रल में होता है, लेकिन अगर ये पॉजिटिव चार्ज हुआ तो ये जाएगा ही नहीं, तो नियरली ये कैसा रहेगा, नियरली फ्री सीओ की तरह रहेगा, बैक डोनेशन होगी ही नहीं, तो ये 2143 के आसपास ही रहेगा। मतलब फ्री सीओ से भी ज्यादा होती है जिनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, क्योंकि उनमें तो थोड़ी बहुत भी बैक डोनेशन नहीं होगी, क्योंकि वो तो पहले से गरीब है, खुद गरीब है तो बैक डोनेशन करने की उनकी कहां से औकात होगी। तो आपको ये समझना चाहिए, सिंपल सा यह कॉन्सेप्ट है यहाँ पे। और यहाँ पे क्या हम लोग बोले हैं, with positive charge on a metal its pi back bonding ability M pi star reduce relative to the neutral method. अगर मैं आपको एक यहां से बता देता हूं कि फ्री सीओ की कितनी होगी, फ्री सीओ की तो 2143 होगी। उसके बाद सेकंड नंबर पे कौन आएगा, अब बताइए इसके बाद सेकंड नंबर पे कौन आएगा? सेकंड नंबर पे वो आएंगे मेटल विद पॉजिटिव कार्बोनिल, जिनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होगा वो आएंगे। और उसके बाद कौन से आएंगे, निगेटिव वाले नहीं आएंगे, उसके बाद न्यूट्रल वाले सीओ आएंगे। और सबसे लास्ट में हमारे कौन से आएंगे, वो जिनके ऊपर निगेटिव है। ये किस चीज का ऑर्डर लिख रहे हैं, स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी का बोल दीजिए, चाहे आप बॉन्ड ऑर्डर का बोल दीजिए। यहां पे किसका है, ये आप यहां पे म्यू सीओ का ऑर्डर मान लीजिए, ऑर्डर या कुछ कुछ भी। यहां पे तो बिल्कुल बैक डोनेशन ही, यहां पे तो है ही नहीं, कुछ नहीं है, मैक्सिमम इसकी होगी। उसके बाद इसमें क्या है, होगी बिल्कुल बहुत ही कम, मतलब अगर आप जैसे जिसकी फीस बहुत कम है, मान लीजिए एकदम कोई बहुत ही ज्यादा अर्जेंट काम हो जाए तो थोड़ी बहुत दे सकता है, तो ये तो थोड़ी बहुत दे सकता है, लेकिन इसके पास क्या है, मतलब अपनी खुद की तो है जो डोनेट कर सकता है, ये दे दिया, लेकिन इसके पास तो एक्सेस में है, और एक्सेस में है तो एमसी बॉन्ड यहां बहुत स्ट्रांग होगा, मैक्सिमम बैक डोनेशन होगी यहां पे, यहां मैक्सिमम Back donation, back donation आप कंप्लीट लिखिएगा, मेरे पास अभी टाइम नहीं, इसको मैंने जल्दी लिख दिया है, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट आपका पूरा यहां से क्लियर है। और यहां पे आप इसमें अगर देखेंगे तो मैंने लिख दिया है एमसीओ, एग्जांपल भी ले लिया हूं। एमसीओ पॉजिटिव जब देखते हैं तो इसकी कितनी है देखिए 2090, और फ्री सीओ की कितनी होती 2143, मतलब सिर्फ कितनी कम हुई 50 कम हुई, मतलब इसमें बिल्कुल नेग्लिजिबल बैक बॉन्डिंग हुई होगी या बैक डोनेशन हुई होगी। While it's neutral iso electronic, देखिए मैंगनीज है और पॉजिटिव है, मैंगनीज का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है 25, 25 के बाद एक पॉजिटिव मतलब बचा 24, तो इसका न्यूट्रल वाला कौन सा है क्रोमियम, ये कितना होता है ये 24 है, यहां ये भी 24 ही है क्योंकि मैंगनीज का होता तो 25 डी फाइव है, एक, एक, एक इलेक्ट्रॉन निकालने से डी फोर बचा, ये भी हमारा डी फोर ही है सिंपल, मतलब 24 इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसकी है, 24 इसकी है। इसकी कितनी होगी 2000 होगी क्योंकि यहां पे पॉजिटिव चार्ज नहीं, ये तो ज्यादा बैक डोनेट करेगा। मेटल के ऊपर यहां पॉजिटिव चार्ज है तो ये बिल्कुल नहीं देगा, कहेगा हम तो भैया पहले ही कमजोर है, हम क्यों देंगे, और नहीं देंगे तो यहां का सीओ बना रहेगा, टूटेगा नहीं, टूटेगा नहीं तो स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी ज्यादा, फ्री सीओ वाले की तो सबसे ज्यादा होगी, ठीक है। यहां पे मैंने एग्जांपल लिख लिया, डी टेन वाला देखिए ये न्यूट्रल है तो इसकी इतनी ज्यादा है, यहां पे फ्री सीओ की लिख लीजिए, बार बार मैं बोल रहा हूं, फ्री सीओ की कितनी है 2143, इसके कंपैरिजन में इसकी थोड़ी कम हुई क्योंकि ये न्यूट्रल है। फिर यहां एक निगेटिव बढ़ा तो इसके कंपैरिजन में और कम हुई, यहां दो दो निगेटिव बढ़ गए तो देखिए कितना कम हो गई, 2143 से सीधा बहत्तर, 1720 हो गई। सिमिलरली डी सिक्स कॉन्फ़िगरेशन वाले कौन से हैं, क्रोमियम को देख लीजिए, क्रोमियम का होता है 2000 जब न्यूट्रल है और इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है तो आप बताइए क्या होगा, न्यूट्रल वाले से बढ़ जाएगी क्योंकि क्रोमियम के कंपैरिजन में तो ये कहेगा भैया मैं तो नहीं दूंगा क्योंकि पॉजिटिव चार्ज है, तो बी 2090 हो जाएगी। इसके ऊपर निगेटिव चार्ज तो सबसे कम इसी की होगी क्योंकि ये सबसे ज्यादा डोनेट करेगा। शायद ये आपको समझ में आ गया होगा। <coughs> यहां से हमने अपना पूरा जो भी Metal Carbonyl का था वो सब कंप्लीट कर लिया है, पूरा का पूरा Metal Carbonyl यहां से कंप्लीट होता है। Thank you so much.